नमस्कार, सच कहूँ न्यूज में आपका स्वागत है। देखिए आज के मुख्य समाचार।
मुंबई के पारेल में 18 मंजिला इमारत में लगी आग, दम घुटने से 4 लोगों की हुई मौत। पहाड़गंज की 4 मंजिला इमारत में लगी आग, बचाने के लिए कूदा शख्स हुआ घायल। राफेल पर 2 चिट्ठियों के बाद अनिल अंबानी ने कांग्रेस को भेजा लीगल नोटिस। शामली में कच्ची शराब पीने से 2 दिन में 5 लोगों की हुई मौत, ग्रामीणों का आरोप पुलिस की मिलीभगत से फरीदाबाद में दिखा हमारी खबर का असर, टीचर द्वारा छात्रों को चप्पल की माला पहनाने वाली टीचर ने।
और अब खबरें विस्तार से।
वहीं मुंबई शहर के पारेल इलाके में 18 मंजिला क्रिस्टल टावर की 12वीं मंजिल पर बुधवार सुबह करीब 8:30 बजे भीषण आग लग गई। धुएं में दम घुटने से 4 लोगों की मौत हो गई है। इसमें एक बुजुर्ग महिला और 3 पुरुष शामिल हैं। तबीयत बिगड़ने के बाद 20 लोगों को KEM hospital में भर्ती कराया गया है। इमारत में फंसे करीब 35 लोगों को क्रेन की मदद से निकाला गया। फायर डिपार्टमेंट के एक अधिकारी ने बताया कि डक्ट वाले हिस्से में बिजली के तारों में आग लगने के बाद धुआं पूरी तरह इमारत में फैल गया। पूरा फ्लोर तपने लगा और ऊपरी मंजिलों पर रहने वाले लोग फंस गए। आग लिफ्ट वाले हिस्से में ज़्यादा लगी थी, इसलिए इसकी वजह शॉर्ट सर्किट भी मानी जा रही है। दिल्ली के पहाड़गंज इलाके की चूना मंडी में बुधवार सुबह एक 4 मंजिला इमारत में आग लग गई। जब आग लगी तब 5 से 6 लोग मकान में फंसे हुए थे। इन्हें पुलिसकर्मियों ने बाहर निकाला। मकान में फंसे लोगों में से एक शख्स ने छलांग लगा दी, जिससे उसे गंभीर रूप से चोटें आई, जिसके बाद उसे गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जानकारी के मुताबिक नीचे के 2 फ्लोर में गोदाम चल रहा था, जबकि ऊपरी मंजिल पर लोग रहते थे। भीषण आग की वजह से फायर ब्रिगेड को कॉल किया गया, जिसके बाद मौके पर 8 फायर ब्रिगेड की गाड़ियां पहुंचकर आग बुझाने में जुट गईं। राफेल डील के मुद्दे पर कांग्रेस और मोदी सरकार के बीच ठनी हुई है, लेकिन अब ये लड़ाई कांग्रेस बनाम अनिल अंबानी होती जा रही है। अनिल अंबानी ने पहले इस मुद्दे पर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को 2 चिट्ठियां लिखी थी और अब उन्होंने कांग्रेस प्रवक्ता जयवीर शेरगिल को लीगल नोटिस भी थमा दिया है। इस नोटिस में अनिल अंबानी ने सीधे तौर पर कहा है कि कांग्रेस प्रवक्ता बिना किसी सबूत के कोई आरोप ना लगाएं, सिर्फ वही बोले जिसका उनके पास सबूत हो। अंबानी ने चेताया कि कांग्रेस पार्टी या उसके प्रवक्ता किसी भी तरह की गलत इन्फॉर्मेशन ना फैलाएं।
शामली जिले के झींझान थाना क्षेत्र के कमालपुर गांव में जहरीली शराब पीने से 2 दिन में 5 लोगों की मौत हो गई है, जबकि आधा दर्जन के करीब गंभीर हालत में अस्पताल में ही भर्ती किया गया है। ग्रामीणों का आरोप है कि कई सालों से पुलिस की मिलीभगत से कच्ची शराब का धंधा किया जा रहा है, जिस कारण लोगों की मौत हो गई है। मंगलवार को 3 लोगों की मौत हो गई, जबकि बुधवार सुबह 2 लोगों की ही मौत हो गई है। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही शामली एडीएम और एडिशनल एसपी पुलिस फोर्स लेकर मौके पर पहुंचे, जहां उन्हें ग्रामीणों के आक्रोश का सामना भी करना पड़ा। ग्रामीणों ने घटना के बाद पुलिस मुर्दाबाद के नारे लगाए। इस मामले में एक मृतक के परिजनों का कहना है कि काफी दिनों से गांव में कच्ची शराब बिक रही थी। गांव में जोगा नाम का सरदार है, जो कच्ची शराब बेचने का काम करता था। नोएडा में एक साथ 2 मेट्रो परियोजनाओं का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और की ओर से अक्टूबर में किया जाएगा। इसके संकेत मंगलवार को नोएडा प्राधिकरण चेयरमैन आलोक टंडन के सेक्टर 71 मेट्रो स्टेशन पर एक्वा लाइन निरीक्षण के बाद अधिकारियों को दे दी गई है। निरीक्षण के दौरान उन्होंने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के परियोजनाओं निदेशक से कहा कि एक्वा लाइन मेट्रो उद्घाटन से पहले ब्लू लाइन पर बनने वाली सेक्टर 32 से सेक्टर 62 इलेक्ट्रॉनिक सिटी मेट्रो का भी संचालन शुरू किया जाए। उद्घाटन के दौरान पीएम मोदी के साथ सीएम योगी भी मौजूद रहेंगे। राजनीति का अपराधीकरण रोकने पर मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने पूछा कि क्या हम चुनाव आयोग को ये निर्देश दे सकते हैं कि अपराधियों को टिकट देने वाले दलों का चुनाव चिन्ह छीन लें। जवाब में केंद्र सरकार ने कहा कि ये काम सांसद का है, कोर्ट में बैठे जजों का नहीं। ये असंवैधानिक है और इसके गंभीर परिणाम होंगे। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने कहा कि अदालत संविधान द्वारा वर्जित क्षेत्रों को हाथ लगा रही है। दिखाई दे रहा ये नज़ारा गांव सागरपुर के सरकारी स्कूल का, जहां पर खबर चलाने के बाद जिला शिक्षा अधिकारी मौके पर पहुंची और ग्रामीणों और पीड़ित बच्चों समेत उनके परिजनों को मौके पर बुलाया। शिक्षा अधिकारी ने परिजनों के बच्चों से बात की और टीचर से माफी मांगने को कहा। वहीं आरोपी टीचर ने भी सार्वजनिक तौर पर सभी के सामने हाथ जोड़ते हुए आगे से ऐसा न करने का आश्वासन भी दिया है। शिक्षा अधिकारी की माने तो उन्हें पता चला था कि बच्चों की पनिशमेंट का मामला है।
ऐसा मामला था ही तो बच्चे को पनिशमेंट को लेकर। पनिशमेंट क्या था कि कुछ ये कहा गया था कि बच्चों के गले में माला डलाई गई, टीचर कहती थी मैं नहीं डाली, कोई हमारे पास और आपके पास कोई प्रूफ तो नहीं था। बच्चों ने सच बोला झूठ बोला ये आप और हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन बच्चों ने ही कहा कि टीचर को माफ कर दिया जाए, तो हमने टीचर को माफ कर दिया। पर लेकिन ये कह दिया नेक्स्ट टाइम अगर कोई गलती होगी तो टीचर को पूरी सजा दी जाएगी, छोड़ा नहीं जाएगा।
वहीं परिजनों ने बताया कि बच्चों ने जिला शिक्षा अधिकारी के सामने सब कुछ सच बता दिया है कि उनके गले में चप्पलों की माला डाली गई थी, लेकिन बच्चों ने मैडम को माफ कर दिया है।
सविता मैम ने बच्चों के नार में चप्पलों की माला डाली थी, वो गलती करी थी और उसके लिए माफी मांगी उन्होंने, हेड मैडम ने उन्होंने दोनों ने, इसलिए दोनों माफ कर दिया गया। हाँ, माफ।
आपकी मैम ने क्या किया तुम्हारे हमें की थी क्या क्या मैं हमारे नाल में चप्पल डाली थी।
हम्म। हाँ, तो आपने उनको बताया सारा।
हाँ।
उसके बाद फिर मैडम ने पूछा कि सजा दे नहीं दे हैं, तो आपने क्या कहा उनको?
हाँ जी। नहीं, माफ कर, माफ।
आपने उनको माफ कर दिया।
फरीदाबाद से राजेंद्र दहिया की रिपोर्ट। थाना फतेहपुर क्षेत्र के चौबारा गांव में सुबह करीब 9 बजे कुर्बानी स्थल पर जलभराव की वजह से कुछ लोग सार्वजनिक रास्ते के समीप कुर्बानी कर रहे थे। इस मामले में उसी समुदाय के विरोधी पक्षों ने इमरजेंसी डायल 100 पर गौ काशी की झूठी सूचना देकर जिला प्रशासन और पुलिस के अधिकारियों को गांव में इकट्ठा कर लिया। गौकाशी की सूचना मिलते ही एसपी देहात विद्यासागर मिश्रा, सीओ सदर चौब सिंह, सहारनपुर एडीएम भारी पुलिस फोर्स के साथ मौके पर पहुंचे और मामले की छानबीन शुरू कर दी तो मामला आपसी रंजिश का निकला। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि सूचना देने वाले पक्ष की कुर्बानी कर रहे दूसरे पक्ष से किसी बात पर पहले से रंजिश चली आ रही थी।
ये घटना थाना फतेहपुर के गांव चौबारा की है, जहां कुर्बानी के स्थल को लेकर के एक ही समुदाय के दो पक्ष आपस में विवाद कर लिए थे, जिसमें फोर्स मौके पे भेजा गया था। सीओ, एसडीएम, एसपीआरए सभी मौके पे मौजूद भी हैं। शांति व्यवस्था की स्थिति सामान्य है। दोनों पक्षों से ही दो दो लोगों को हिरासत में लिया गया है। आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
गांव में सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त भी किए गए हैं। भारी पुलिस फोर्स मौजूद है। हंगामे के दौरान एक बाइक भी फूंक दी गई है।
आज के इस बुलेटिन में बस इतना ही। बने रहिए sach kahoon न्यूज के साथ।